उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा उलट फेर इस वक देखने को मिला है जहांकि 80 सीटे हैं और भारतिय जर्णता पार्टी समाजवादी पार्टी के मुकाबले खराप प्रोदर्शन करती हुए दिखाए दे रहे हैं 37 सीजों पर समाजवादी पार्टी के लिए लगातार ब मौधी मौधी देश को दुकने नहीं दूगा कमाल करके दिखा दिया यूपी के जट्पा अखिलेश यादव और राहूल गांधी के जोड़ी ने कमाल कर दिया यूपी में यूपी के लड़कों ने दम दिखा दिया अखिलेश और राहूल की जोड़ी ने उत्तर प्रदेश में जम कर जलवा भिखे रहा है यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आपसे जादा पुलिटिकल विजडम मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया कह सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में अखिलेश व्यादव का जादू चला है और जम कर चला है साइकिल दोड़ी है और क्या खूब दोड़ी है और इसलिए यूपी में समाजवादी पार्टी के कारकरता जश्ट मना रहे हैं ढोल नगाले बजा रहे हैं मिठाइन्या खिला रहे हैं समाजवादी पार्टी में नया जोश नया ज़स्बा है क्योंकि जमाने बाद समाजवादी पार्टी ने ऐसा शांदार प्रदर्शन किया है लेकिन समाजवादी पार्टी के साथ गड़बंधन करने का फाइदा कॉंग्रेस को मिला है यूपी में पेट के बलपड़ी कॉंग्रेस को संजीवनी मिली है इसलिए कॉंग्रेस के कारकरताओं में भी जश्न ही जश्न है काशी में बीजेपी ने जिस तरह का महौल बनाया था उससे लगा था कि नरेंद्र मोदी बहुत बड़ी जीत दर्ज करेंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ इसलिए उनके सामने कॉंग्रेस के प्रत्याशी आजए राए पियम पर निशाना साथ रहे है अजए राए इसे पियम की नहतिखार बता रहे है ये मोदी की नहतिखार है परदान मंद्री जिन्होंने हजारों हजार करोड का काम किया तमाम बड़ी बड़ी बाते कहीं जब आते थे पंजा लेलो दो हजार करोड जैसे लगड़ा खैरात बाट रहे थे समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस के गटजोल ने यूपी ने बीजेपी को पस्त कर दिया कहां तो बीजेपी ने टारगेट रखा था यूपी में सभी 80 सीटे जीतने का और कहां 2019 के मुकाबले आधे अंको तक ही बीजेपी सिमट गई समाजवादी पार्टी अगर 37 पर चली जाती है तो यकिनन एक बहुत बड़ी काम्याबी उसके लिए है लेकिन भारती जन्ता पार्टी जिससे 2014 और 2019 के चुनाव में शांदार प्रदर्शिन क्या था उसके लिए उत्तर प्रदेश में इस बार सूखे के सती क्यों बनी रही कुमार अभिश्यक हमारे समबाद्धा था इस वक्त हमारे साथ जुट चुके हैं सीधे लखनाव से कुमार अब बीजेपी को मन्थन तो करना पड़ेगा जहां पर डबल इंजन की सरकार थी वहां पर यह हाल क्यों हो गया क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश से जादा सीधे बीजेपी को मिली होती तो शायद वो जादूई आंकड़ा है 272 का जिसके लिए मौजुदा वक्त में बीजेपी तरस्ते भी दिखाई दे रही है वो आकड़ा उसको आसानी से मल जाता बिल्कुल चित्रा और ये मंथन चल भी रहा है लगातार मुख्यमंत्री के आवास पर जितने भी सीनियर नेता हैं संगठन और सरकार के सभी बैठे हैं लेकिन देखिए ये चुनाओ जमीन पर कुछ इस तरीके का चुनाओ बन गया कि इसने पूरी तरीके से बीजेपी को धोबी पचाड जिसको जो एक मुहावरा है वो उसने दिया है और इसके पीछे की वज़ा कई है बीजेपी के खिलाफ जिस तरीके से इसके अलावा समविधान और आरक्षन ये इतने बड़े मुद्दे बन गए कि सोशल मीडिया से लेकर आम लोगों तक में इसने जगह बनाई और जिस तरीके से इंडिया गठ बंधन ने एक तरीके से इस कैमपेइन को पूरे तरीके से लोकल बना के रखा ये बीजेपी को भारी पड़ा है इसके अलावा कैंडिडेट्स का अपना विरोध था और साथ-साथ कहीं न कहीं बीजेपी के भीतर भी एक तरीके की बड़ी इंटर्नल गुटबाजी थी दिल्ली से लेकर लखनों त पहले फेस के बाद से ही आप देखेंगे कि ये पूरा का पूरा चुनाओ इंडिया गड़बंदनी की तरफ शिफ्ट होता हुआ गया और कई कैंडिडेट्स ने खास करके रागोल लखनपाल इसके अलावा आयोध्या से लल्नु सिंग ऐसे कैंडिडेट्स ने ये बात कही है कि जो आरक्षन और समविधान समाप्त करने का मुद्दा दलितों में गया है इसने बहुत नुकसान किया है और कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी खास करके राहुल गांधी और अखिलेश यादों की जोड़ी है उसका जो जल रहा पॉलिटिकल उसने काम किया है मु